अब इहाल ही ही में पाकिस्तान के गौादर पोर्ट पर आतंकी हमला गुआ था जिसमें दो लोग मारे गए थे अब एक बार फिर पाकिस्तान आतंकी हमले से दहल उठा है देखिया हमारी रिपोर्ट बार डाले पाकिस्तानी बलूच और तालिबान ने उड़ाए चीथड़े पिछले 48 घंटे में पाकिस्तानी सेना के चीथड़े उड़ा कर रख दिये गए पाकिस्तानी सेना पर डबल अटाक हो रहे है एक दराफ अफगानिस्तान की तरफ से तालिबान बॉडर पर पाकिस्तानी सेना पर अंधाग धुंद हमले कर रहा है तो वहीं दूसरी तरफ बलुचिस्तान बलुचिस्तान लिबरेशन आर्मी के लड़ाकों ने गॉडर पोर्ट पर जबरदस्त खुनी हमले किये है पाकिस्तानी सेना पर हुए खौफ़नाक हमलों से पाकिस्तानी सेना प्रमुक आसिम मुनीर के खोश वड़ गाए है जबकि पाकिस्तान के प्रधान मंतरी शेहबाश शरीप इन हमलों के बाद से घुटनों पर आते दिख रहे हैं आप इन दो तस्वीरों से समझ लीजिए इस वक्त पाकिस्तानी सेना के साथ क्या हो रहा है इस वक्त अफगानिस्तान और पाकिस्तान बॉडर पर तालिबान कमांडर पाकिस्तानी सेना पर सीधा हमला करने में जुटे हैं पाकिस्तान के डेरा इसमाईल खान इलाखे में पाकिस्तानी सुरक्षबलों के काफिले पर भीशन हमला हुआ है जिसमें कई पाकिस्तानी सैनिक मारे गए है वहीं दूसरी तरफ बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने पाकिस्तान के गौादर पोर्ड स्थित एक इमारत पर हमला किया है जिसमें कई पाकिस्तानी अधिकारी और पाकिस्तानी खुप्या एजेंसिया इसाई के अधिकारी बारे गए हैं DLA का बारुदी बदला सबसे पहले आप ये जान लीजी बलूचिस्तान में बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी किस तरह से पाकिस्तानी सेना से खुनी जंग कर रही है चीन के दरजनों इंजिनियर और वर्कर इस वक्त ग्वादर पोर्ड पर काम कर रहे हैं बलुचिस्तान लिबरेशन आर्मी इसे अपनी जमीन पर चीन और पाकिस्तान का नाचायज गबजा मानती है इसी को लेकर बी-ले के लड़ाकों ने जबरदस्त आत्मगाती हमले किये हैं जरा इन तस्वीरों को देखी गौदर में एक वोट पर बनी अमारत पर बी-ले के लड़ाकों ने जबरदस्त हमला किया है जरा देखी ये हमला क्यों पाकिस्तान और चीन के खिलाव एक युद्ध के रूप में देखा जा रहा है पाकिस्तान के गौदर में हुए भीशन हमले के बाद बलुचिस्तान लिबरेशन आर्मी ने चीन को कड़ी धम की दी है और कहा ऐसे हमले लगातार जारी रहेंगे बी अले के इस हमले में पाकिस्तान के खुफ़या एजेंसी आईसाई के आधा दरजन अधिकारियों और कर्मचारियों समेथ पाकिस्तानी सुरक्षा बलों के एक दरजन से ज्यादा लोग मारे गए है बलुचिस्तान लिबरेशन आर्मे की माजिद प्रिगेड ने इस आत्मगाती हमले को अंजाम दिया है बीले ने जिस इमारत पर हमला किया था उस इमारत में गौदर पोर्ट ट्रस्ट का काम देख रहे है चीनी अधिकारियों और पाकिस्तानी खुपवे अधिकारियों की बैठा कोने वाली थी बलुच आर्मे के हमले से बॉक लाई पाकिस्तानी सेना की बूलती बंद हो चुपी है इस भीर्शन हमले में शामिल होने वाले लड़ाकों के कमांडर समें सभी आठ लड़ाते मारे गए हैं जिनकी फोटो भी जारी की गई है और कोशाबी भी एक डीसेव अनकंट्रोल हो गई जिसके बात पे देखा गया कि एक बाइक सवार को सिटकर मार दिया और उसके बात में कई लोगों को घायल भी कर दिया एक व्यक्ति की मौत हो गई है तीन लोग घायल हो गए हैं और पुलिस मौके पर पहुची और घायलों को अस्पताल में भरती कराया गया यह तस्पीरे आपको दिखा रहे हैं इस हादिसे भी एक शक्स की मौत हो गई है तीन लोग घायल हो गए हैं और साथी पुलिस मौके पर पहुची सभी घायलों को रेस्क्यू कर वाहा निकाला गया उसके बात में अस्पताल में भरती कराया गया अलागे पुलिस साज परताल कर रही है यह हादिसा कैसे हुआ खबर फतेपुर से है जहां पर एक ट्रक पलट गया जसकारण कंड़क्टर की मौत हो गई और ड्राइवर ने खिड़की से कूद कर अपनी जान बचाई खागा कोतवाली के कटोगन NH2 में एक तेज रफता ट्रक पलट गया हादसे में ड्राइवर और उसका सहाया घायल हुआ है बताया जा रहा है कि बाइक सवार को बचाने के चक्कर में यह हादसा हुआ है तो ये ट्रक हाथसे का शिकार हो गया, एक बाइक वाले को बचाने के चक्कर में इस ट्रक का बैलन्स बिगड़ गया और ये पलट गया, हाथसे में ड्राइवर और कंड़क्टर दोनों घायल हुए हैं,